जाहिन दोस्तों आज के इस वीडियो में हमाँ सपीडी का पेज नमर 2 को देखेंगे पेज नमर 1 पहले ही कंप्लीट हो चुका है जिसको आप वीडियो के प्लेट लिस्ट में जा कर देख सकते हैं तो आज़े देखते हैं पेज नमर 2 को पहले दिया हुआ है भारत एक परिचे भारत एक परिचे तो भारत के बारे में दिया हुआ है भारत का परिचे दिया हुआ है तो भारत इस्थित है उत्री गुलार्थ एवं पुर्वी देशांतर में भारत की आकिर्ती की बात करें तो भारत की आकिर्ती है चतुस कोण ये भारत का कुल छेत्रफल 32,867,263 वरग किलोमीटर है भारत का कुल छेत्रफल की बात करे तो 32,867,263 वरग किलोमीटर है भारत का छेत्रफल संपुर्ण विश्व का 2.42 है भारत का छेत्रफल जो है संपुर्ण भीस्व का 2.42% है भारत की राजधानी नई दिल्ली है जो 1912 में लॉर्ड हार्डिंग के समय बनी थी सरवाधिक बोली जाने वाली भासा भारत की सरवाधिक बोली जाने वाली भासा कौन है भारत की सबसे बड़ी जनजाती की बात करें तो भारत की सबसे बड़ी जनजाती जो है गोंड है जो मद्धे परदेश में जादा पाई जाती है चेत्रफल की दिरिष्टी से विस्व में अस्थान सात्मा है जनसंख्या की दिरिष्टी से विस्व में अस्थान की बात करे तो दूसरा है और विस्व जनसंख्या का भारत में निवास 17.5% करती है विस्व में जितनी जनसंख्या है उसका भारत में 17.5% निवास करती है अच्छांसी ये विस्तार की बात करें तो 8 डिगरी 4 से 37 डिगरी 6 उत्री अच्छांस है देशांतरी ये विस्तार की बात करें तो 68 डिगरी 7 से 97 डिगरी 25 पुर्वी देशांतर है ये दोनों काफी इंपोर्टेंट है अच्छांसी ये विस्तार आठ डिग्री चार औस से 37 डिग्री छे औस उत्री अचांस देशांतरिय विस्तार की बात करें तो 68 डिग्री देशांतरिय विस्तार जो है 68 डिग्री साथ से 97 में डिग्री 25 फुर्वी देशांतर है उत्तर से दच्छिन में विस्तार भारत की उत्तर से दच्छिन में विस्तार 3214 किलो मिटर है। प्रदेश में इस्तित है और सबसे पच्छमी बिंदू भारत की सबसे पच्छमी बिंदू जो है सरक्रीक है जो गुजरात में इस्तित है सबसे उत्री बिंदू इंद्रा कॉल है जो जम्मू कस्मीर में इस्तित है और सबसे दच्छनी बिंदू की बात करें तो इंद्रा भारत की सबसे पुर्वी बिंदू वालांगू है जो रुनाचल परदेश में इस्तित है सबसे पच्मी बिंदू सरक्रीक है जो गुजरात में इस्तित है और सबसे उत्री बिंदू इंद्रा कॉल है जो जम्मू कश्मीर में इस्तित है सबसे दचनी बिंदू की बात करे तो इंद्रा पॉइंट या जिसे पिगमेलियन पॉइंट कहते हैं दचनी बिंदू भूमद रेखा से दूरी भारत की दचनी बिंदू की उमद रेखा से दूरी की बात करे तो 876 किलोमीटर है प्राइदीपिय भारत जिसे मुख के भुमी कहते हैं का दचनी नोख है केप केमरीन जो कन्यकुमारी तमिलाडू में इस्तित है भारत में दीपो की कुल संख्या 247 है जिसमें 204 दीप जो है बंगाल की खाड़ी में तथा 43 दीप जो है अरब सागर में इस्तित है लच्छ दीप में दीपो की कुल संख्या 36 है अस्थल सीमा की कुल लंबाई की बात करें भारत की अस्थल सीमा की कुल लंबाई 15200 किलो मिटर है तटिय भा की कुल लंबाई 7565 किलो मिटर है भारत की तटिय भा की कुल लंबाई कितनी है तो 75.5 km है बारत की मुख भूमी के तटी भाकी लंबाई एक सट सो किलो मीटर है काफी important question है कि भारत की मुख भूमी के तटी भाकी लंबाई कितनी है तो एक सट सो किलो मीटर है भारतिय मानक समय 85.82 डिग्री पुर्वी देशांतर रेखा जो इलाहबाद के मिर्जापूर से गुजरती है भारत, भारती मानक समय कितना है तो साड़े बेरासी डिगरी पूर्वी देसांतर रेखा से गुजरती है, जो इलाहबाद के मिर्जापूर से गुजरती है ठीक है भारत का मानक समय जो है साड़े बिरासी डिग्री पूर्वी देसांतर रेखा है जो इलहाबाद के मिर्जापूर से गुजरती है साड़े बिरासी डिग्री पूर्वी देसांतर रेखा गुजरती है पाच राजों से कितने राजों से तो पाच राजों से भारतिय मानक समय तथा ग्रीन बीच समय के बीच अंतर है कितना है पाच घंटा तीस मिनट यानि साड़े पाच घंटा आगे है भारतिय मानक समय जो है ग्रीन बीच जो है भारती मानक समय तथा ग्रीन वीच समय के बीच अंतर है साढ़े पाच घंटा भारत के कुल राजों की संख्या की बात करे तो भारत में कुल राजों की संख्या जो है 28 है और केंदसासित राजों की कुल संख्या 8 है समुद्री तर्ट से लगे राजों की संख्या कितनी है तो 9 है भारत में समुद्री तर्ट से लगे राजों की संख्या कितनी है 9 है हिमाले के छूने वाले राजों की संख्या कितनी है 10 है भारत में हिमाले को छूने वाले राजों की संख्या कितनी है 10 है भारत की प्रादेशिक जलसीमा 12 समुद्री मील है एक समुद्री मील बराबर होता है 1852 किलो मीटर भारत की मद्ध से गुजरने वाली रेखा कौन है तो करकरेखा है जो कि भारत की मद्ध से गुजरती है और करकरेखा जो है भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है ये कौन-कौन राज्य हैं तो गुजरात है राजस्थान, मद्यपरदेश, चतिसगर, जारखंड, पच्छी मंगाल, त्रिपूरा एव मिजोरम है करकरेखा से गुजरती है भारत के कितने राज्य तो आठ राज गुजरती है कौन-कौन गुजरात, राजस्थान, मद्यपरदेश, चतिसगर, जारखंड, पच्छी मंगाल, त्रिपूरा एव मिजोरम सरवाधिक नगरीकित राज्य भारत की सरवाधिक नगरीकित राज्य कौन है तो गोवा है भारत की नगरीकित राज्य कौन है तो हिमाचल परदेश है हिमाचल परदेश जो है नगरीकित राज्य है सरवाधिक वनाच्छादित राज्य तो भारत में सरवाधिक वनाच्छादित राज्य जहाँ जादा वन है, जंगल है, वो राज है, मद्यपरदेश सबसे नियुंतम वन अच्छादित राज ये भारत की सबसे कम वन किस राज में पाई जाती है तो हर्याना सर्वाधिक बर्सा होती है भारत में सर्वाधिक बर्सा कहां होती है तो मांसी राम में घाले मांसी राम में होती है जो में घाले में इस्थित है भारत में सबसे नियुंतम बर्षा यानि कम बर्षा होती है कहां लेह में जो जमु कस्मीर में इस्थित है भारत की सबसे प्राचिन परवत कौन है तो अरावली है जो राजस्थान में इस्थित है भारत की सबसे नमीन परवत है तो हिमाले है जिसे वलीद परवत भी कहते है भारत का सरवाधिक पुर्वी भाग कौन है तो भारत का सरवाधिक पुर्वी भाग अरुनाचल परदेश है जिसका पुराना नाम नेफा है अरुनाचर परदेश का पुराना नाम क्या है? नेफा है अब हम जनगन्ना 2011 की बात करते हैं तो भारत में भारत में पहली जनगन्ना की सुरुआत कब हुई थी? तो 1872 में लॉड मेयो के कारिकाल में हुई थी देश में नियमित जनगन्ना की सुरुआत 1881 इस्वे में हुई किसके समय लॉर्ड रीपन के कारिकाल में हुई काफी दोनों important question है कि भारत में पहली जनगन्ना की सुरुआत कब हुई तो 1872 में लॉर्ड मेयों के सासनकाल में तथा देश में नियमित जनगन्ना की शुरुवात कब हुई तो 1881 में लॉर्ड लीपन के सासनकाल में सुतंतर भारत की पहली जनगन्ना कब हुई तो 1951 में जनगन्ना का महा विवाजन वर्स 1921 को कहते हैं जनगन्ना का लगो विभाजक वर्ष कौन है तोनी सो एकामन है जनगन्ना की अवधी परतेक दस वर्ष पर होती है यानि कि जनगन्ना परतेक दस वर्ष पर की जाती है जनसंख्या का अध्यन क्या कहलाता है तो जनसंख्या का अध्यन डेमोग्राफी कहलाती है 2011 की जनगन्ना का क्रम क्या है तो देश की पंदरहमी तथा सुतंत्र भारत की साथ मी 2011 की जनगन्ना क्रम जो है देश की पंदरहमी तथा सुतंत्र भारत की साथ मी जनगन्ना है 2011 की जनगन्ना का अदर्स वाक के क्या था तो हमारी जनगन्ना हमारा भविष जनगन्ना 2011 का अदर्स वाक के था जिसमें कुल 29 प्रश्ण पूछे गए थे जनगन्ना का सुभंकर परगनक सिछी का को कहा जाता है जनगन्ना का सुभंकर कौन है तो परगनक सिछी का उन्हें कहा जाता है पर्थम जनगना कमीशनर कौन थे तो डबलू प्लाडेन जो है जब डबलू प्लाडेन जो है जनगना पर्थम जनगना कमीशनर थे सुतंत्र भारत के पर्थम जनगना आयुक्त कौन थे तो आर ए गोपाला स्वामी जो है सुतंत्र भारत के पर्थम जनगन्ना आयुक्त थे जिनकी अवधी उनिस सो उन्चास से उनिस सो तिरपन थी वर्तमान जनगन्ना आयुक्त कौन है तो सैलेस वर्तमान जनगन्ना आयुक्त है ये अभी ये चेंज होती रहता है तो वर्तमान में कौन है ये आप देख लिजेगा पहली बार जाती अधारित जनगर्ना 1931 में हुई थी विश्व जनसंख्यां दिवस कब मनाई जाती है 11 जुलाई को मनाई जाती है भारत की कुल जनसंख्यां 2011 के जनगर्ना के नुसर कितनी है तो 121.08 करोड है भारत में 20 जनसंख्यां का भाग कितना है तो 17.5 परतिसत है भारत में 20 जनसंख्यां का भाग पुरूष जनसंख्यां कितनी है तो पुरूष जनसंख्यां 62.32 करोड है जो की 51.47 है 51.47% है तता भारत में महिला जनसंख्या कितनी है दोजरेगारा जनगना के नुसार तो 58.75 कलोड जो की 48.5 तीन परतिसत है दसकिये विर्धी की बात करें तो हर दसवर्ष पर विर्धी जो है हुई है कितना 17.7% की वार्षिक विर्धी 1.64% की हुई है कुल सचर्था भारत की कुल सचर्था कितना थी दोजरेगारा की जनगना के नुशार तो 73% थी पुरुष सचर्था 80.9% थी महिला सचर्था दर महिला सचर्था दर कितनी थी तो 74.9% लिंगानुपात की बात करें तो 943 महिलाएं पर 1000 पुरुष 943 महिलाएं ओबलिक 1000 पुरुष थी लिंगनुपात सीवू लिंगानुपात की बात करें तो 0 से 6 वर्स की सीवू 929 थी और जनसंख्या घंत्वा की बात करें तो 382 वेक्ती प्रती वर्ग किलो मीटर यानि की 301 वर्ग किलो मीटर के अंदर 382 वेक्ती लगभग थे चनसंख्यां सरवाधिक लिंगानुपात केरल मिथी दस्सो चौरासी नियुंतम लिंगानुपात हर्याना की आट्सो उनासी और सरवाधिक केंदरसासित लिंगानुपात कहां पुदू चेरी नियुंतम केंदरसासित लिंगानुपात कहां थी दूमन वद्धिव में थी सरवाधिक जनसंख्यां का गहनत्व कहां था तो बिहार में पाया गया 1106 ये सब जितने भी प्रशने सभी 2011 के जनगना के अनुसार जो हुई है उसके बारे में हैं कि सरवाधिक जनसंख्यां गहनत्व कहां का था तो बिहार का था नियुंतम जनसंख्यां गहनत्व की बात करे तो रोनाचल परदेश 17 सरवाधिक केंदरसासित जन गहनत्व दिल्ली की थी तो था नियुंतम केंदरसासित जन गहनत्व कहां का तो अंडमान निकोबार का अंडमान निकोबार का नियुंतम केंद्रसासित जनगनत्व था अंडमान निकोबार का सरवाधिक जनसंख्या उत्तरप्रदेश उनीस दसमलो नो आट करोड सरवाधिक जनसंख्या थी उत्तरप्रदेश की और नियुंतम जनसंख्या सिक्किम की थी 6.11 लाख यानि कि सबसे कम जनसंख्या वाला राज सिक्किम 2011 जनगन्ना के अनुसार सरवाधिक केंदर सासित जनसंख्या दिल्ली की और नियुनतम केंदर सासित जनसंख्या लच्छ दीप की थी एक मात्र राज जा जनसंख्या घटी कहां तो नागलेंड में नागल एंड में जनसंख्या दो जरीकारा में गटी हुई मिली सरवाधिक सचर्था की बात करें तो सरवाधिक सचर्था वाला राज जो है केरल था केरल सोरी राज नहीं सरवाधिक सचर्था केरल की 94% निनतम सचर्था बिहार का 61.8% और निनतम महिला सचर्था राजस्थान 51.5% सरवाधिक केंदसासित सचर्था लच्छ दीप का और निनतम केंदसासित सचर्था दादर वर नगर हविली अधिक जनसंख्या वाला जीला थाने महराष्ट सबसे अधिक जनसंख्या वाला जीला कौन था तो थाने महराष्ट में इस्तित है जो कम जनसंख्या वाला जीला डिबांग घाटी जो के अरुनाचल प्रदेश में इस्तित है और अधिक जीलो वाला राज जीले है तो उत्र प्रदेश जहांपाचत्तर जीले है नेक्स्ट कोलम में है दिया हुआ सौरी मंडल तो सौरी मंडल सौरी परनाली के खोज करता कौन है तो कौपर निकस सौरी परनाली के खोज करता कौन है कौपर निकस काफी इंपोर्टेंट कोचन है ये और सौरी मंडल में ग्रोहों की कुल संख्या की बात करे तो आठ है सौरी मंदल में ग्रोहों की कुल संख्या आठ है ग्रोहों के गति के नियम के पर्थिपादक कौन थे केपलर थे सबसे बड़ा यह भारी करह भिहस्वती को कहा जाता है सौरी मंदल का सबसे छोटा गरह बूध है जिसे मरकरी भी कहते हैं और सुर्य से सबसे निकट इस्थित करा कौन है? बुध है। सुर्य और पिर्थवी से सबसे दूर इस्थित करा कौन है? बरुन है। पिर्थवी के सबसे निकट इस्थित करा कौन है? सुक्र है। पृत्वी के सबसे निकट स्थित्गरा कौन है पृत्वी के सबसे निकट स्थित्गरा सुक्र है पृत्वी की तिरिज्यम आपने बाला सबसे पहला वेक्ति कौन था इरेटो अस्थनीच पृत्वी के परोसी गरा किसे कहा जाता है तो सुक्र एवं मंगल को पृत्वी के पर उपगरा कौन है तो प्रिथवी का एक मात्र उपगरा है चंद्रमा जिसे जीवास्मगरा भी कहा जाता है जीवास्मगरा भी कहा जाता है। प्रिथवी का निकरतम तारा कौन है तो सूरिय है और सूरि का निकरतम तारा कौन है तो प्रॉक्सिमा सेंचूरी है सरवाधिक चम्कीला एवं गर्म गरह है कौन सुक्र सरवाधिक ठंडा गरह कौन है तो वरून सरवाधिक उबगरहों वाला गरह कौन है विहस्पती जिसके सड़सट उबगरह है बिना उबगरहों वाला गरह कौन है तो बूद एवं सुक्र बूधियम सुक्र जो है जिनके कोई उबगरा नहीं है लाल तथाहरा गरा किसे कहा जाता है तो लाल गरा मंगल को तथाहरा गरा जो है वरुन को कहा जाता है पीला गरा किसे कहा जाता है पीला गरा जो है वियस्पति को कहा जाता है और नीला गरा पिर्थवी को कहा जाता है लेटा हुआ गरा किसे कहा जाता है तो अरून को जिसे उरेनस भी कहते हैं इंगलिस में इसे लेटा हुआ गरा कहा जाता है लेटा हुआ गरा किसे कहा जाता है तो अरून को अरुन को सरवाधिक गैसों से गीरा गरह कौन है तो अरुन जिसे युरेनस कहते हैं सबसे कम घनतवाला गरह कौन है सनी सबसे कम घनतवाला गरह जो है सनी है पिर्थिवी की बहीन तथा जुडवा गरह कौन है सुक्र है पिर्थिवी की बहीन तथा कौन है सुक्र है जिसे वीनस भी काते हैं सबसे बड़ा उपगरा कौन है तो गैनी मेड जिसे विहस्पती के उपगरा का जाता है सबसे बड़ा उपगरा कौन है गैनी मेड जो विहस्पती के उपगरा है सबसे छोटा उपगरा कौन है सबसे छोटा उपगरा जो है डीमोस है सबसे छोटा उपगरह कौन है डीमोस है जो की मंगल करह के उपगरह है फोबोस एउम डीमोस जो है उपगरह किसके हैं तो मंगल के हैं फोबोस और डीमोस जो है उपगरह है मंगल करह के उपगरह है सनी का सबसे बड़ा उपगरह कौन है तो टाइटन है काफी इंपोर्टेंट कोचन ये है कि सनी का सबसे बड़ा गरह कौन है तो टाइटन वलय जिसे चल्ला काते हैं युक्त गरह कौन है तो सनी सनी के वलय होते हैं और कुल वलयों की संख्या जो है साथ होती है सनी गरह के कुल वलयों की संख्या कितनी है तो साथ है सबसे तेज यह सबसे धीमी गती से गुर्णन करने वाला गरह कौन है तो करमसा बूध तथा सुक्र सबसे धीमी गती से गुर्णन करने वाला गरह कौन है तो सुक्र और बरून सुक्र और बरुन जो है विप्रीत दिसा पुर्व से पच्छिम की और चक्कर लगाती है तथा अनिकरा जो है पच्छिम से पुर्व की और चक्कर लगाते है सरवाधिक चमकिलागरा कौन है तो साइरस है सरवाधिक चमकिलागरा साइरस है जिसे डौग अश्टार भी काते है सबसे पिर्थिवी से सबसे निकट तारे का परकास पिर्थिवी पर पहुचने में लगा समय 4.2 वर्स है है पिर्थिवी के सबसे निकट तारे का प्रकास जो है पिर्थिवी तक परपहुशने में लगा समय कितना है 4.2 वर्स सूरी के केंदर का ताफमान कितना होता है 15 M डिग्री सेल्सियस 15 M डिग्री सेल्सियस 15 M का मतलब है 1,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 कहा जाता है सूरी की बाहितम परत को क्या कहा जाता है किरीड कहा जाता है जिसे कोरोना भी कहते हैं सूरी का दिप्तिमान सता को क्या कहते हैं परकास मंडल कहते हैं सूरी का संगटक कौन है तो हाइट्रोजन और हिलियम हाइट्रोजन और हिलियम जो है सूरी का संगटक है सूर जो है सूरी की उर्जा का स्रोत किस पर काम करती है तो नाभी के सनलायन सूरी तथा चंद्रमा के परकास को पिर्थिवी पर पहुचने में लगा समय कितना है तो सूरी का परकास जो है पिर्थिवी पर पहुचने में 8.3 मिनट या 500 सेकेंड कर सकते हैं लगता है तथा चंद्रमा का परकाः जो पिर्थिवी पहुचने में 1.3 सेकेंड लगता है भू इस्थिर उपगरह की उचाई कितनी है तो 36,000 किलो मेटर है छुद्रगरह इस्थित है तो छुद्रगरह मंगल और विहस्पती के बीच इस्तित है सबसे बड़ा छुद्रगरा कौन है तो सबसे बड़ा छुद्रगरा सेरस है चंद्रमा पिर्थिवी की एक परिकर्मा करता है कितने दिनों में तो 27 दिन 8 गंटे में लगभाग चंद्रमा जो है पिर्थिवी की एक परिकर्मा करता है कितना दिनों में 37 दिन 8 घंटे में लगभाग और पिर्थिवी द्वरा सुरी की परिकर्मा में लगा समय कितना है 365 दिन 6 घंटा लगभाग और लास्ट कोचन है पेज नमबर 2 का सी आफ ट्रेक्विलिटी इस्थित है चंद्रमा पर तो दोस्तों आसा करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए काफी मातपुन रहा होगा अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें धन्यवाद मिलते हैं कल आपको नेक्स्ट पेज नमबर 3 के साथ